नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि bihar panchayat chunav में मतदान दल के सदस्य कितने होंगे और P three A, P three B, P three C का, का क्या कार्य है और P one, P two, P three का भी संक्षिप्त रूप में हम देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। मतदाता दल का गठन यानी कि गठन कितने सदस्य होंगे। मतदान दल में कुल छः सदस्य होंगे। पहले होते थे तीन होते थे, लेकिन देखिए पीठासीन पदाधिकारी एक होंगे, मतदान प्रथम मतदान पदाधिकारी होंगे पी वन एक होंगे, द्वितीय मतदान पदाधिकारी यानी पी टू एक होंगे और देखिए तृतीय मतदान पदाधिकारी तृतीय मतदान पदाधिकारी ये तीन होंगे। अपरिहार्य कार्य से यदि पीठासीन पदाधिकारी अनुपस्थित होते हैं तो प्रथम मतदान पदाधिकारी के उनके दायित्व को निभाएंगे। ये तो पहले से ही ट्रेनिंग में आप लोगों को बता दिया गया है पिछले बार चुनाव में। अब देख, देखते हैं प्रथम मतदान पदाधिकारी का कार्य। निर्वाचक नियमावली को चिन्हित प्रति प्रभारी रहेंगे उन, उसका, और निर्वाचकों की पहचान, पहचान के क्रम में निर्वाचन को क्रम संख्या जोर से बोलेंगे, यानी कि पहचान कर कर क्रम संख्या जोर से बोलेंगे। सभी मतदाता के मामले में एकल क्रॉस, क्रॉस तथा महिला मतदाता के मामले में मतदाता क्रमांक को गोल घेरा लगाएंगे। पंच और सरपंच का मत पत्र का प्रभारी रहेंगे पी वन। मत पत्र के प्रतिपर्ण और हस्ताक्षर अंगूठा प्राप्त करेंगे। प्रतिपर्ण पर मतदाता का निर्वाचक का क्रमांक नोट करेंगे। प्रतिपर्ण पर पहचान का आधार इपिक या अन्य अंकित करेंगे। तत्पश्चात दोनों मतपत्र मतदान पदाधिकारी को द्वितीय को देंगे। अब देखते हैं द्वितीय मतदान पदाधिकारी का कार्य पी टू का। ये तो आप लोग जानते ही होंगे P one P two. Amit स्याही के प्रभारी होंगे, बाई तर्जनी पर अमिट स्याही लगाना है, ये तो जानते ही हैं। मतदाता रजिस्टर के प्रभारी होंगे। मतदाता मतदान रजिस्टर पर मतदाता का हस्ताक्षर अंगूठा का निशान लगवाएंगे। मतदाता पर्ची मतदाता को निर्गत, निर्गत करेंगे।
प्रथम मतदान पदाधिकारी से प्राप्त दो मतपत्र तृतीय मतदान पदाधिकारी को उपलब्ध कराएंगे। P3A यानी कि तृतीय मतदान पदाधिकारी। तृतीय मतदान पदाधिकारी को अब हम लोग देखते हैं, यही अब इस ट्रेनिंग में थोड़ा नया है। अब देखते हैं P3A प्लास्टिक वोटिंग स्टिक प्रभारी रहेंगे। ये दोनों प्राप्त मतपत्रों को विधिवत मोड़कर पुनः खोल कर देंगे तथा मत देने की प्रक्रिया से अवगत कराएंगे मतदान। और देखते हैं इनका कार्य। मतदाता को मतदान को चिन्हित करने वाली मुहर देंगे। अब देखते हैं P3B, संक्षिप्त रूप में बता रहे हैं, बाद में विस्तृत रूप से जाना जाएगा। मुखिया और ग्राम पंचायत के सदस्य के कंट्रोल यूनिट के प्रभारी मतदाता पर्ची के आधार पर उसमें अंकित क्रम संख्या के अनुसार मतदान कोष्ठ में जाने की अनुमति देंगे तथा तदनुसार सीयू का बैलेट बटन दबाएंगे। P3B के यही काम है कि मुखिया और ग्राम पंचायत के सदस्य कंट्रोल यूनिट के प्रभारी मतदाता पर्ची के आधार पर उसमें अंकित क्रम संख्या के अनुसार मतदान कोष्ठ में जाने की अनुमति देंगे और सीयू का बैलेट बटन दबाएंगे। अब देखते हैं p3c पंच का पंचायत समिति सदस्य एवं जिला परिषद के सदस्य सीयू सदस्य के सीयू के प्रभारी होंगे, यानी पंचायत समिति के सदस्य और जिला परिषद के सदस्य। वो पी पी टू जो थे मुखिया और वार्ड एवं बैलेट बटन दबाएंगे। पी थ्री से पर्ची प्राप्त कर सुरक्षित संधारण करेंगे, यानी कि पी पी वन के काम जो होंगे वो पंच और सरपंच वाला, और P two P P three A का पंच सरपंच वाला, और P3B का मुखिया ग्राम पंचायत के सदस्य, और p3c का पंचायत समिति के सदस्य और जिला परिषद, इन्हीं का कार्य है, वो करेंगे, बैलेट बटन दबाएंगे। दोस्तों अगर मेरे वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिए। इसी प्रकार वीडियो मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ, चुनाव संबंधी, प्रशिक्षण संबंधी वीडियो वीडियो डालता रहूँगा। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और ऐसे ट्रेनिंग का विस्तृत जानकारी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी पंचायत चुनाव में, चुनाव से पूर्व हर एक जिला में दी जाती है। दोस्तों अब मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के जय हिंद जय भारत।